So guys, कई बार आप लोगों ने ऐसे Instagramers को देखा हुआ जिनके name है वो बहुत ही stylish तरीके से लिखे हुए होते हैं और आप सुचते हैं यह name ऐसे कैसे लिखते हैं तो यार यहाँ पर आप लोग मेरे Instagram का जो name हो सकता भी currently मैंने इस वीडियो के लिए change कर रखा है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इस type का जो name है वो आप लोग स्टाइलिस font में लिख सकते हैं मैं आप लोगों को दो आसान तरीके बताने वाला हूँ अब इसका benefit यह होता है इस type का name लिखने का इससे यह होता कि आप लोगों को profile जो है थोड़ी attractive लगती है और आप लोगों को थोड़ा अलग दिखते हैं और आपका Instagram भी थोड़ा अलग दिखता है तो मैं इस वीडियो में आप लोगों को बहुत आसान तरीके दो तरीके बताने वाला हूँ जिसकी वज़े से आप लोग मस्त नाम अपना Instagram पर लिख सकते हैं दो कैसे लिख सकते हैं उसके लिए आप लोगो पूरी वीडियो देखनी पड़ेगी और साती साथ अगर अगर अभी तक आप लोगो ने वीडियो को लाइक नहीं कर रहा है तो और future में भी ऐसी वीडियो देख न चाहते हो कि जैसे fonts का तो ठीक है मैं वीडियो के last मैं आप लोगों को यह emojis का भी बताऊंगा क्योंकि बहुत से लोगों को यह नहीं पता होती कि emojis कहां मिलती है तो मैं आप लोगों को पूरी चीजे बताऊंगा ठीक है तो आप लोग पूरी वीडियो जरूर देखना तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बताता हूँ अगर आप लोगों स्टाइलिस नेम लिखना चाहते हैं तो कैसे लिख सकते हैं तो पहला method मैं आप लोगों को सबसे पहले बताता हूँ तो पहले method के लिए हमें जाना पड़ेगा play store में जैसे मैं यहाँ पे आ चुका हूँ play store में हमें जाना है and search करना है stylist fonts ठीक है so यहाँ पे आप लोगों कोई धेरो applications मिल जाएंगे अब मैं कोई एक application suggest नहीं कर रहा हूँ क्योंकि सभी में fonts सेम होते हो so कोई भी यहाँ random application यहाँ पे मैंने लिख लेना है so यहाँ पे मैं लिख लेता हूं so यह क्या होगा कि यहाँ पे automatically यह सारे names convert हो जाएंगे so जैसे कि यहाँ पे मैं देख रहा हूँ कि यह name लिखे होगा ठीक है so मैं यहाँ अप से जैसे current वाला कुछ लोग यहीं वीडियो को छोड़ देंगे लेकिन मैं भी आप लोगों को second method बताता हूँ जिसमें आप लोगों को कोई भी app download करने की जुरत नहीं पड़ेगी फिर मैं आप लोगों emojis का बताऊँगा ठीक है so example यह वाला तो ठीक है method अब second method पर चलते है second method के लिए अगर आप लोग जैसे कि अगर आप लोग बार बार कोई app download नहीं करना चाते हैं और अच्छे चाते हैं अच्छे fonts आप लोगों को मिल जाए without any application तो सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पर जाना है and search करना है stylus font तो यहाँ पर हम लोगों कर लेते हैं तो यहाँ पर कई websites आ जाएंगे अब आप लोग randomly कोई website पर जा सकते हैं क्योंकि fonts तो सभी में same होते हैं तो हम लोग यह first वाली पर ही चलते हैं और यहाँ पर जैसे हम लोग जाएंगे और जैसे कि यहाँ पर आप लोगों को बहुत सारे names मिल जाते हैं बहुत सारे देखो यहाँ पर कमी नहीं है बहुत सारे और एप में भी मिल जाएंगे ऐसा कोई issue नहीं है तो यहाँ से आप लोग जो भी नाम चाहते ना directly यहाँ से copy कर सकते हैं so example यहाँ पर हम लोग कोई बढ़िया सा name यहाँ पर choose कर लेते हैं जैसे यह वाला थोड़ा सा unique दिख रहा है बट मैं इसको नहीं रखूंगा मैं normal font टी रखता हूं तो यहाँ पर हम लोग यहाँ स ऐसे करके यहां से सिलेक करkiejणा है और पूराना name पर जाकर यहाँ पर इसको एसे करके paste कर देना हैba ठीक है आप लोगों को ये वाली चाहिए ताज वाली तो ताज वाली के लिए आप लोगों को यहाँ पर जाना है और यहाँ पर king search करना है ठीक है so king करेंगे तो आप लोगों को यह emoji मल जाएगी so ऐसे करके यहाँ पर आप with emoji अपना अपना जो name है वो लिख सकते हैं और stylist कर सकते हैं तो यहाँ पर मैं write करके बता देता हूँ और आप देखेंगे normal logo से कितना अच्छा लग रहा है तो इस type से आप लोग Instagram पर stylist name लिख सकते हैं so I hope आप लोग उपको वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले मैं मिलता हूँ आप से से किसी amazing और interesting वीडियो के साथ तब तक ले stay tune with Manish for you